नमस्कार दोस्तों, मैं SUBHASH CHANDRA SUDHA हमारे YouTube channel success point first पर आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के टॉपिक के अंदर हम बात करेंगे मूत्र निर्माण की प्रक्रिया के बारे में। ये जो डायग्राम है ये मानव वृक्काणु की संरचना का है और इसके अंदर किस प्रकार से मानव मूत्र का निर्माण होता है देखते हैं। मूत्र का निर्माण तीन पार्टों में या तीन चरणों में पूरा होता है। गुच्छीय निस्पंदन पहली प्रक्रिया होती है, दूसरी प्रक्रिया होती है पुनः अवशोषण तथा तीसरी होती है स्रवण की प्रक्रिया। तो ये सभी कार्य वृक्क के सभी भागों में पूरे होते हैं। ये जो मानव वृक्क की संरचना है इसके अंदर ग्लोमेरुलस जो नलिकाओं का जाल होता है, बोमेन संपुट जो प्यालेनुमा संरचना है, इसके बाद में समीपस्थ नलिका होती है जो बोमेन संपुट और ग्लोमेरुलस के पास में होती है। अवरोही भुजा, हेनले पास, आरोही भुजा और दूरस्थ नलिका, संग्रह नलिका, मूत्राशय को जाने वाली नलिका, ये सारे भाग होते हैं, वे मानव वृक्काणु की संरचना के भाग होते हैं। आगे हम देख वृक्क के विभिन्न हिस्सों में विभिन्न प्रक्रियाएं होती हैं। तो वृक्क में लगातार रक्त प्रवाहित होता रहता है। यह रक्त वृक्क धमनी के द्वारा लाया जाता है। तो रक्त को लाने का कार्य वृक्क धमनी के द्वारा किया जाता है। यह रक्त अवशिष्ट पदार्थों से युक्त होता है। इसके अंदर अवशिष्ट और गंदे पदार्थ मिले होते हैं। इस धमनी की शाखा अभिवाही धमनियाँ नेफ्रॉन में बोमेन संपुट में जाकर केशिकाओं के गुच्छ के तौर पर परिवर्तित हो जाती हैं या बदल जाती हैं। ये केशिकाओं की जो छोटी-छोटी संरचनाएं होती हैं उन्हें हम केशिकाएं कहते हैं। ये बोमेन संपुट में जाकर छोटे-छोटे भागों में बढ़ जाती हैं और ग्लोमेरुलस के रूप में विभाजित हो जाती हैं। यह रक्त का निस्पंदन का कार्य पूरा करती हैं। प्रति मिनट करीब एक हज़ार से बारह सौ मिलीलीटर रक्त का निस्पंदन का कार्य पूरा किया जाता है। तो दोस्तों, मानव के अंदर एक मिनट के अंदर करीब एक हज़ार से बारह सौ मिलीलीटर रक्त का निस्पंदन का कार्य पूरा किया जाता है। यहाँ रक्त में से ग्लूकोज को, लवण को, अमीनो अम्ल को, यूरिया को आदि तत्व जो निस्पंदित होकर बोमेन संपुट में इकट्ठे हो जाते हैं। बोमेन संपुट जो प्यालेनुमा संरचना होती है इसके अंदर ग्लूकोज है रक्त में से निकलकर लवण, अमीनो अम्ल, यूरिया ये सारे छनकर बोमेन संपुट में इकट्ठे हो जाते हैं। यह निस्पंदन फिर वृक्क नलिका में से गुजरता है। जो छने हुए भाग हैं वो वापस वृक्क नलिका में से होते हुए गुजरते हैं। वृक्क नलिका की दीवारें घनाकार उपकला केशिकाओं से बनी होती हैं। जो वृक्क की नलिकाएं होती हैं ये घनाकार होती हैं और केशिकाओं के रूप में विभाजित होती हैं। ये केशिकाएं निस्पंदन में से लगभग पूर्ण रूप से ग्लूकोज को, अमीनो अम्ल को तथा अन्य उपयोगी पदार्थों को पुनः अवशोषित कर लेती हैं। जो बचे हुए भाग होते हैं उनको भी ये इकट्ठा कर लेती हैं या छान लेती हैं। उसके बाद में तत्पश्चात का मतलब होता है उसके बाद में इन पदार्थों को रक्त प्रवाह में पुनः प्रेषित कर दिया जाता है या भेज दिया जाता है।
करीब निन्यानवे प्रतिशत निस्पंदन वृक्क नलिका द्वारा अवशोषित कर लिया जाता है। निन्यानवे प्रतिशत जो रक्त का अंदर से जो आवश्यक पदार्थ होते हैं उनको अवशोषित कर लिया जाता है। नेफ्रॉन द्वारा पुनः अवशोषण पश्चात साफ रक्त को अपवाही धमनिका संग्रहित कर लेती है और उसके बाद में पुनः अवशोषित किए जाने वाले पदार्थों में से यूरिया जैसे अपशिष्ट पदार्थ होते हैं वो शामिल नहीं होते हैं। इसके अंदर यूरिया होता है वो बिल्कुल नहीं होता है। ये पदार्थ वृक्क नलिकाओं में रहते हैं। ऐसे अपशिष्ट युक्त तरल पदार्थ ही मूत्रण निर्माण की प्रक्रिया या मूत्र निर्माण करते हैं। नेफ्रॉन से मूत्र वृक्क की संग्रह नलिका में लाया जाता है। नेफ्रॉन के अंदर से जो मूत्र है उसको वृक्क की जो संग्रह नलिका है उसमें भेजा जाता है, जहाँ से मूत्र मूत्र नली में प्रवेश करता है। मूत्र नलिकाएँ होती हैं, ये प्रत्येक वृक्क से एक मूत्र नलिका निकलती है और ये मूत्राशय में जाकर खुलती है। मूत्राशय वह अंग होता है जहाँ मूत्र को जमा किया जाता है या इकट्ठा किया जाता है। जैसे जैसे मूत्र इकट्ठा होता है वैसे वैसे मूत्राशय का आकार बड़ा होता जाता है। ये निश्चित रूप से बढ़ता ही जाता है और पर्याप्त मूत्र जमा होने पर केंद्रीय तंत्रिका तंत्र द्वारा ऐच्छिक संदेश मूत्राशय को प्राप्त होता है। तो हमारा केंद्रीय तंत्रिका तंत्र मानव मस्तिष्क होता है। इसके द्वारा जो मैसेज या सूचना है वो मूत्राशय को प्रदान की जाती है। ये संदेश मूत्राशय की पेशियों को संकुचन कर लेता है या समेट लेता है तथा मूत्राशय अवरोधिनी में शिथिलन पैदा हो जाता है या फैल जाती है। इससे मूत्र का उत्सर्जन होता है। मूत्रण को संपन्न करने वाली तंत्रिका को मूत्रण प्रतिवर्त कहा जाता है। तो ये बहुत बार एग्जाम के अंदर पूछा गया है कि मूत्रण प्रतिवर्त क्या होता है। तो मूत्रण की प्रक्रिया है उसको पूरा करने वाली तंत्रिका होती है, उसे मूत्रण प्रतिवर्त कहते हैं। वृक्क द्वारा साफ किए गए रक्त को वृक्क शिरा ले जाकर शरीर से शरीर के अंदर ले आती है। तो वृक्क द्वारा साफ किए गए जो रक्त है उसको वृक्क शिरा लेकर चली जाती है। तो ये सारा कार्य था मूत्र निर्माण की प्रक्रिया में। और इसके अलावा हम देखें तो उत्सर्जन में प्रयुक्त अन्य तंत्र भी हमारे शरीर में होते हैं। तो वृक्क के अलावा हमारे शरीर में फेफड़े होते हैं, त्वचा होती है, यकृत होता है। ये अपशिष्ट और गंदे पदार्थों को हमारे शरीर से बाहर निकालते हैं। फेफड़े होते हैं कार्बन डाइऑक्साइड को, यकृत होता है bilirubin, biliverdin, vitamin, steroid hormone आदि का उत्सर्जन करने में सहायता करती है। इसके साथ साथ त्वचा होती है वो हमारे शरीर के अंदर अन्य प्रकार के जो लवण होते हैं उनको शरीर से बाहर निकालती है। तो दोस्तों ये था मूत्र निर्माण की प्रक्रिया और मूत्र निर्माण की प्रक्रिया का टॉपिक आपको कैसा लगा? अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर आपको वीडियो लगातार पसंद आ रहे हैं तो आप बेल आइकन को बजाएं, सब्सक्राइब करें और कमेंट करना बिल्कुल नहीं भूलें, लाइक करें और हमारे यूट्यूब चैनल को आगे बढ़ाने में हमारा सहयोग करें। ऐसी ही उम्मीद मैं आपसे रखता हूं कि आप लोगों को ये टॉपिक लगातार मिलते रहें। इसलिए आपको क्या करना है, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है, कमेंट करना है और सभी दोस्तों को हमारे वीडियो भेजने हैं, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में हमारे सब्सक्राइब बढ़ें और हमारा जो टारगेट है उस तक हम पहुँचें। उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो अच्छे लगे होंगे। जय हिंद दोस्तों, जय माँ सरस्वती। स्वस्थ रहें, खुश रहें, जय हिंद।